Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelve. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की कराई जाती है आपको complete education free of cost provide. तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, Bihar board, MP board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। तो करना क्या है, आपको Magnet Brains को कर देना है subscribe. E books and E notes की लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमीत कौर एंड मैं हूं आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज की वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे Chapter 2 fractions and decimal के कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे, multiplication of fractions by a fraction. मतलब जब हम फ्रैक्शन को फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा वो हम पढ़ने वाले हैं इस टॉपिक में, ठीक है। उसके बाद ये टॉपिक करने के बाद हम क्या सॉल्व करेंगे, exercise 2.2। 2.1 हम कर चुके हैं, उससे पहले जो भी टॉपिक था इंट्रोडक्शन पार्ट हम सब कुछ कर सक कर चुके हैं, फ्रैक्शंस भी कर चुके हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस भी कर चुके हैं। तो आपको करना क्या है, पहले वो वीडियो जाके देखनी है, वो पढ़ना है, exercise 2.1 पढ़ना है एंड then फिर इस टॉपिक पे आना है, तभी आपको समझ आएगा, ठीक है। अदरवाइज जो टर्म यूज होंगे ना, प्रॉपर फ्रैक्शन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, वो आपके दिमाग से ऊपर से जाएगा। तो करना क्या है, पहले वो वीडियो देखनी है, अच्छी लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना मत भूलना, ठीक है। तो पढ़ते हैं हम multiplication of fraction by a fraction, ठीक है। क्या होता है ये, we find that we multiply two fraction as, जब हम दो फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करते हैं तो कैसे करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स, जो न्यूमरेटर्स रहते हैं पहले तो उनका प्रोडक्ट करेंगे divided by product of denominators, and जो डिनोमिनेटर में जो नंबर्स रहते हैं उनका प्रोडक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल्स ही हम यहाँ पे सॉल्व भी करेंगे। फिलिंग द बॉक्सेस, यहाँ पे क्या लिखा है, one upon two multiply by one upon seven. अब यहाँ पे हमें दिख रहा है वन और वन क्या है, न्यूमरेटर है, टू एंड सेवन क्या है, डिनोमिनेटर है। पहले बात तो हम देख लेंगे यहाँ पर कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, हमें दिख रहा है सिंप्लीफाई हो ही नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स, न्यूमरेटर्स दोनों वन वन थे तो वन मल्टीप्लाई बाय वन कर दिया, ठीक है। And then product of denominators, यहाँ पर डिनोमिनेटर हमें टू एंड सेवन दिख रहे थे तो टू मल्टीप्लाई बाय हमने क्या कर दिया, सेवन कर दिया। बस यही बोला कि हमें इतना सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है जब भी हम फ्रैक्शन में फ्रैक्शन को ही मल्टीप्लाई करें। जब वन में वन का मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर क्या आएगा, वन ही आएगा। एंड then जब टू में सेवन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर क्या आएगा? फोर्टीन आएगा। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? वन अपॉन फोर्टीन। ठीक है, इजी था ना, बहुत बहुत ही इजी था, मुझे पता है। एंड then फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? One upon five multiply by one upon seven. यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, इसी फॉर्मूला का यूज करेंगे। ठीक है, न्यूमरेटर क्या दिख रहा है? यहाँ पर भी वन है, यहाँ पर भी वन है। ठीक है, डिनोमिनेटर क्या दिख रहा है हमें? यहाँ पर फाइव है एंड यहाँ पर सेवन है। तो करना क्या है, पहले पहले न्यूमरेटर्स का मल्टीप्लाई करना है एंड then denominators का मल्टीप्लाई करना है। कर देंगे one multiply by one divided by five multiply by seven. अब क्या करना है, हमें सॉल्व करना है क्योंकि सिंप्लीफाई तो हो नहीं रहा। वन वन सा क्या हो जाता है, वन ही होगा, एंड फाइव सेवन सा क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, थर्टी फाइव लिख देंगे। तो आंसर क्या आ रहा है हमारा, वन अपॉन थर्टी फाइव। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन क्या है, one upon seven multiply by one upon two. तो इसको भी हम वैसे ही सॉल्व करेंगे, product of numerators divided by product of denominators. ठीक है, तो कर देंगे हम इसे solve, one multiply by one क्योंकि वो क्या है, न्यूमरेटर्स है, and then seven multiply by two क्योंकि सेवन और टू क्या है, डिनोमिनेटर है। तो आंसर क्या आएगा, वन मल्टीप्लाई बाय वन करने पे वन ही आएगा answer, and seven multiply by two करने पे आएगा आंसर फोर्टीन। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, वन अपॉन फोर्टीन आ रहा है। ठीक है, एंड then फिर फोर्थ क्वेश्चन क्या है, फोर्थ क्वेश्चन है one upon seven multiply by one upon five. ठीक है, तो क्या करेंगे, वही करेंगे हम सेम जैसे ये तीनों किए हैं। पहले न्यूमरेटर्स का मल्टीप्लाई करेंगे, one multiply by one and then फिर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई करेंगे सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव। तो आंसर क्या आएगा, वन वन ज़ा वन एंड सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो आंसर क्या है, वन अपॉन थर्टी फाइव। बस इतना ही इजी है। ये फॉर्मूला जो हमें दिया गया है फ्रैक्शन को जब हम फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फॉर्मूला यूज करके हम सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। बढ़ते हैं आगे। आगे क्या करना है हमें सॉल्व, exercise 2.2 सॉल्व करनी है। बहुत ही इजी एक्सरसाइज है, 2.1 भी बहुत इजी थी एंड ये भी सेम, लगभग सेम ही है, मल्टीप्लिकेशन ही है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या है, फाइंड वन अपॉन फोर ऑफ। पहला क्वेश्चन हमें दिया गया है one upon four and then three upon five and then four upon three. ठीक है, यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, हमें ऑफ दिख रहा है। मैंने इससे पहले वाली वीडियो में भी बताया था, अगर ऑफ दिखाई दे तो उसका मतलब क्या होता है कि मल्टीप्लिकेशन होना है। मैंने आपको यही सिखाया था। तो इसका मतलब क्या है, पहले वन अपॉन फोर को हम करेंगे वन अपॉन फोर से मल्टीप्लाई, पहला क्वेश्चन ये है। ठीक है, एंड then one upon four को हमें किससे भी मल्टीप्लाई करना है, थ्री अपॉन फाइव से भी मल्टीप्लाई करना है। ये बी दिख रहा है हमें, मतलब दूसरा क्वेश्चन ये है। एंड then फिर वन अपॉन फोर को सेम फोर अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि ये क्या सी क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन है। तो तीनों से हमें किसको मल्टीप्लाई करना है, वन अपॉन फोर को मल्टीप्लाई करना है। और हमें पता कैसे चलेगा कि मल्टीप्लाई करना है, कैसे पता चलेगा, क्योंकि बीच में क्या लिखा हुआ है, ऑफ लिखा गया है, ठीक है। जब भी ऑफ लिखा गए लिखा जाए तो हमें क्या समझना है कि मल्टीप्लिकेशन होगा, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेते हैं। ए क्वेश्चन, ए क्वेश्चन में हमें क्या करना है, वन अपॉन फोर को वन अपॉन फोर से ही मल्टीप्लाई करना है। तो वन अपॉन फोर को जब हम वन अपॉन फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, पहले तो देख लो कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, नहीं हो रहा है तो कैसे सॉल्व करेंगे। फॉर्मूला क्या था, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स, तो मतलब न्यूमरेटर यहाँ पे वन है, यहाँ पर भी वन है, दोनों का क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वन मल्टीप्लाई बाय वन कर देंगे, डिवाइडेड बाय, फिर क्या था, प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स, तो यहाँ पे फोर है डिनोमिनेटर, यहाँ पर भी फोर है, तो दोनों का क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, फोर मल्टीप्लाई बाय फोर, ये कर दिया। अब हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। वन वन आ जाएगा वन, फोर फोर का क्या होता है सिक्सटीन, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सिक्सटीन। इसका क्या मतलब है, जब हम वन अपॉन फोर को वन अपॉन फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर हमारा क्या आने वाला है, वन अपॉन सिक्सटीन आएगा, ठीक है। ऐसे ही बी क्वेश्चन हम सॉल्व कर देंगे। बी क्वेश्चन क्या है, थ्री अपॉन फाइव, तो मतलब हमें क्या करना है, वन अपॉन फोर को थ्री अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो कर देंगे हम वन अपॉन फोर को थ्री अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमें दिख रहा है, हमें जो मिला है उसमें सिंप्लीफाई कुछ हो नहीं रहा है, तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स जो कि वन और थ्री है न्यूमरेटर्स, ठीक है, एंड then फिर क्या था, प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स जो कि फोर एंड फाइव है, तो फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव कर देंगे, तो आंसर क्या आएगा, वन थ्री ज़ा थ्री एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो आंसर क्या आ रहा है, थ्री अपॉन ट्वेंटी हमारा आ रहा है आंसर, ठीक है। एंड then फिर थर्ड क्वेश्चन क्या है, फोर अपॉन थ्री, मतलब वन अपॉन फोर को हमें फोर अपॉन थ्री से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, वो भी सॉल्व कर लेते हैं हम। वन अपॉन फोर को किससे मल्टीप्लाई करना है हमें, फोर अपॉन थ्री से। तो यहाँ पर देखो कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, हो रहा है मैम, फोर से फोर कट रहा है, ठीक है, फोर से फोर कटेगा तो आंसर क्या आएगा, वन अपॉन थ्री आएगा, ठीक है। क्या आंसर आएगा, वन अपॉन थ्री। या तो हम ऐसे भी कर सकते हैं या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं। पहले तो हम क्या कर देंगे, पहले हम जैसे कि फॉर्मूले में दिया गया है न्यूमरेटर का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट <coughs> को मल्टीप्लाई कर मल्टीप्लाई कर देंगे किसे, न्यूमरेटर को। वन और फोर हमें क्या दिख रहा है, न्यूमरेटर दिख रहा है, तो वन मल्टीप्लाई बाय फोर कर दिया। एंड then denominator में क्या है, फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देंगे। फोर एंड थ्री क्या है हमारा डिनोमिनेटर है, वन एंड फोर क्या है हमारा न्यूमरेटर है। तो एज पर द फॉर्मूला हमने वैसे ही सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, फोर वन ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब हमारा आंसर क्या मिला हमें, फोर अपॉन ट्वेल्व मिला है। तो हम अब इसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, कैसे, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो हमारा आंसर क्या आएगा, वन अपॉन थ्री। दोनों तरीके से हमारा आंसर क्या आ रहा है, वन अपॉन थ्री। या तो हम डायरेक्ट वहीं पर सिंप्लीफाई करके आंसर लिख दें, या तो पहले जैसे फॉर्मूले में बोला गया है उसको मल्टीप्लाई करें एंड then फिर सिंप्लीफाई करें, तब भी हमारा आंसर क्या आएगा, वन अपॉन थ्री ही आएगा। तो कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, one upon seven of two upon nine, B क्या दिया गया है सिक्स अपॉन फाइव एंड सी क्या दिया गया है थ्री अपॉन टेन। इसका मतलब क्या है, वन अपॉन सेवन का मल्टीप्लाई टू अपॉन नाइन से भी होगा, सिक्स अपॉन फाइव से भी होगा एंड थ्री अपॉन टेन से भी होगा। तो कर लेते हैं हम सॉल्व। पहले क्या करना है हमें, वन अपॉन सेवन को मल्टीप्लाई करना है किससे, टू अपॉन नाइन से। टू अपॉन नाइन से हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। पहले हम क्या करते हैं, प्रोडक्ट किसका, न्यूमरेटर का लेंगे, ठीक है। न्यूमरेटर क्या है, वन और टू है, वन मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे एंड then फिर प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स था, डिनोमिनेटर्स हमें दिख रहे हैं सेवन एंड नाइन, तो सेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन कर देंगे। अब हमें क्या करना है, अब सॉल्व करना है, वन मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे तो आंसर क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे टू एंड डिनोमिनेटर्स का मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, सेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन कर देंगे, आंसर क्या आएगा, सिक्सटी थ्री। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, टू अपॉन सिक्सटी थ्री, ठीक है। ये हमने फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। अब बी वाला करते हैं। बी वाला क्या है, सिक्स अपॉन फाइव, मतलब वन अपॉन सेवन को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, सिक्स अपॉन फाइव से करना है। तो वन अपॉन सेवन को हम मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स अपॉन फाइव से, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, पहले हमें क्या करना है, न्यूमरेटर्स का प्रोडक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है, वन मल्टीप्लाई बाय सिक्स कर देंगे एंड then denominators का सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव कर देंगे, ठीक है। एंड then फिर हमें सॉल्व करना है, वन सिक्स का क्या होता है, सिक्स होता है, एंड सेवन फाइव का क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव। तो आंसर क्या आ रहा है, सिक्स अपॉन थर्टी फाइव हमारा आंसर आ रहा है। ऐसे ही हमें क्या करना है, सी वाला सॉल्व करना है, वन अपॉन सेवन को किससे मल्टीप्लाई करना है, थ्री अपॉन टेन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो कर देंगे वो भी।
One upon seven multiply by three upon ten. तो एज पर फॉर्मूला क्या करना पड़ेगा, product of numerators, one and three numerator है तो वन मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देंगे। एंड then फिर क्या देखते हैं हम, प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स हमें दिख रहा है सेवन एंड टेन क्या है, डिनोमिनेटर है, तो कर देंगे वो सेवन मल्टीप्लाई बाय टेन, ठीक है। देन फिर सॉल्व करने पे आंसर क्या आएगा, वन थ्री ज़ा three and seven multiply by ten करेंगे आंसर क्या आएगा, सेवेंटी। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, थ्री अपॉन सेवेंटी, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, कर लिया नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है multiply and reduce to lowest form if possible. पहले तो हमें करना क्या है, मल्टीप्लाई करना है, ये मल्टीप्लिकेशन का साइन हमें दिख रहा है, मल्टीप्लाई करना है। एंड then फिर हमें बोला गया रिड्यूस टू लोवेस्ट फॉर्म, मतलब हमें सिंप्लीफाई करना है अगर हो रहा है, इफ पॉसिबल मतलब अगर हो रहा है, नहीं हो रहा है तो हम कर नहीं सकते, तो अगर हो रहा है तो हमें ज़रूर करना है, ठीक है। तो कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, two upon three multiply by two two upon three, ठीक है। क्या दिया गया है, two upon three multiply by two two upon three. तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो ये हमें दिख रहा है मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया गया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको सॉल्व करना पड़ेगा एंड इसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना रहेगा। हमें क्या दिया गया है मिक्स्ड फ्रैक्शन में, टू टू अपॉन थ्री, ठीक है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा, पहले हमें पता है थ्री का मल्टीप्लाई इससे करते हैं हम एंड then फिर ऐड क्या करते हैं, जो आंसर आता है उसमें ऐड कर देते हैं टू को, तो बस वैसे ही होगा, थ्री का मल्टीप्लाई हम कर देंगे टू से एंड then फिर उसमें ऐड क्या कर देंगे, टू ऐड कर देंगे। डिनोमिनेटर में क्या है, डिनोमिनेटर में थ्री है, तो यहाँ पर भी हम क्या लिख देंगे, थ्री। अब हम सॉल्व करते हैं, थ्री टू ज़ा क्या होता है, थ्री टू ज़ा होता है six, six plus two and denominator में अभी भी क्या है, थ्री है, ठीक है। सिक्स प्लस टू करेंगे आंसर क्या आएगा, एट आएगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एट एंड डिनोमिनेटर में अभी भी क्या है, थ्री है। तो हमारा आंसर क्या आया है, मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने पे एट अपॉन थ्री आ रहा है। तो कर देंगे हम solve, two upon three multiply by क्या आया था आंसर, एट अपॉन थ्री आया था, एट अपॉन थ्री कर देंगे, ठीक है। कर दिया हमने। अब कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है क्या इसमें, नहीं मैम नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, एज पर फॉर्मूला पहले न्यूमरेटर्स का मल्टीप्लाई करेंगे, टू एंड एट न्यूमरेटर है, एंड then फिर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई करेंगे, three multiply by three, and then फिर हमें क्या करना है, सॉल्व कर देना है। टू एट ज़ा क्या होता है, सिक्सटीन, एंड थ्री थ्री से क्या होता है? नाइन। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? सिक्सटीन अपॉन नाइन हमारा आंसर आ रहा है। ठीक है, अब हमारा ये आंसर जो आया है सिक्सटीन अपॉन नाइन, हमें क्या करना है, उसको मिक्स फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर देना है। मैम यहाँ पर तो बोल नहीं रहे, फिर हमें कन्वर्ट करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में हमें एक जो फ्रैक्शन दिया गया था वो मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया गया था, इसलिए जब भी आंसर आए तो हम मिक्स फ्रैक्शन में अगर कन्वर्ट कर दें तो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, कर लेते हैं, वो भी आपको करना सिखाया था इससे पहले वाली वीडियोस में, इसलिए मैं बोल रही हूँ पहले वो वाली वीडियोस जाकर देखो। ठीक है, यहाँ पर हमें किससे डिवाइड करना है, सिक्सटीन को नाइन से करना है। तो नाइन वन से क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। यहाँ पर रिमाइंडर क्या बच रहा है, सेवन बच रहा है। ठीक है, तो हम इसे कैसे लिखेंगे वो भी मैंने आपको सिखाया था। जो क्वेश्चन होता है उसको ऐसे लिखना है एंड रिमाइंडर बचता है वो न्यूमरेटर में चला जाएगा एंड जिससे डिवाइड कर रहे हैं जो कि क्या है, नाइन है, वो चला जाएगा डिनोमिनेटर में। तो आंसर क्या आ रहा है, आंसर आ रहा है one seven upon nine. Mixed fraction में आंसर क्या आ रहा है, वन सेवन अपॉन नाइन। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। करते हैं next question solve. Next question क्या है, two upon seven multiply by seven upon nine. क्या है, two upon seven multiply by seven upon nine. यहाँ पर हम डायरेक्ट इसे सेवन से सेवन काट सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया, पहले मल्टीप्लाई करना है and then reduce to lowest form. तो पहले हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, एज पर फॉर्मूला पहले न्यूमरेटर का मल्टीप्लिकेशन होगा, two multiply by seven and then फिर डिनोमिनेटर का, डिनोमिनेटर में क्या है, सेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन है। ठीक है, ऐसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर क्या आएगा, टू सेवन से क्या होता है, फोर फोर्टीन। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, फोर्टीन एंड then फिर सेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन करेंगे, आंसर क्या आ रहा है, सिक्सटी थ्री आ रहा है। तो हमारा आंसर क्या आया, फोर्टीन अपॉन सिक्सटी थ्री। इसके बाद हम देखेंगे सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, ऑफ कोर्स हो रहा है। कैसे, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। तो आंसर हमारा क्या आ रहा है, टू अपॉन नाइन आ रहा है। तो अब हमें इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत है, बिल्कुल नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी हमें दिख नहीं रहा है फ्रैक्शन जो कि मिक्स्ड फ्रैक्शन में हो, तो हम आंसर ऐसे का ऐसे ही रहने देंगे। ठीक है, तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, three upon eight multiply by six upon four. तो हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करने से पहले हमें पहले मल्टीप्लाई करना है, तो हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। कैसे करेंगे multiply, as per formula product of numerators. ठीक है, तो न्यूमरेटर हमें दिख रहे हैं थ्री और सिक्स है, तो थ्री मल्टीप्लाई बाय सिक्स कर देंगे एंड then फिर प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स, तो एट एंड फोर हमें दिख रहे हैं डिनोमिनेटर, तो एट मल्टीप्लाई बाय फोर कर देंगे। आंसर क्या आएगा, थ्री सिक्स क्या होता है? एटीन होता है। यहाँ पर लिख देंगे हम क्या? एटीन। एंड then फिर एट मल्टीप्लाई बाय फोर करेंगे, आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा थर्टी टू। तो यहाँ पर भी हम क्या लिख देंगे? थर्टी टू लिख देंगे, ठीक है। अब कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है क्या? हो रहा है, एट, टू की टेबल से हो रहा है। टू नाइन ज़ा एटीन होता है, ठीक है। एंड टू सिक्सटीन ज़ा क्या होता है? थर्टी टू। इसके बाद और कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है? नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे? नाइन अपॉन सिक्सटीन यहाँ पे लिख देंगे। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? नाइन अपॉन सिक्सटीन हमारा आंसर आ रहा है। तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Nine upon five multiply by three upon five. अब इसको कैसे सॉल्व करना है? जैसे इससे प्रीवियस क्वेश्चंस करें वैसे ही सॉल्व करना है। अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला पहले क्या करेंगे? प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स हमें दिख रहा है नाइन एंड थ्री न्यूमरेटर है, तो नाइन मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देंगे। नाइन मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। एंड then फिर प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर हमें दिख रहा है दोनों तरफ फाइव डिनोमिनेटर है, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है? सॉल्व करना है। नाइन थ्री ज़ा कितना होता है? ट्वेंटी सेवन एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब कुछ हो रहा है क्या सॉल्व? अब हम कर सकते हैं क्या? इसे सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है, ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव ऐसे का ऐसे ही रहेगा। यही है हमारा आंसर, आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। अब और कुछ हो सकता है क्या? जैसे कि 27 अपॉन ट्वेंटी फाइव हमें दिख रहा है क्या है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कैसे? न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से क्या है? बड़ा है, तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो सकता है। जैसे कि मिक्स्ड फ्रैक्शन को हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, वैसे ही इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को भी हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 27 अपॉन ट्वेंटी फाइव को जब हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा? डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, रिमाइंडर क्या बच रहा है? टू बच रहा है। तो इसे हम कैसे लिखेंगे? इसे हम लिखेंगे जो क्वेश्चन है उसको ऐसे लिखेंगे एंड रिमाइंडर चला जाएगा न्यूमरेटर में एंड डिनोमिनेटर में क्या जाएगा, जिससे हम कर रहे हैं डिवाइड, मतलब 25 चला जाएगा डिनोमिनेटर में। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? वन टू अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये रहा हमारा मेन आंसर, ये भी सही है, लेकिन जैसे कि ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में दिया गया था हम इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कर सकते हैं। बाय चांस हमारा आंसर ऐसे आता 25 अपॉन ट्वेंटी सेवन, तो हमें दिख रहा है डिनोमिनेटर जो, सॉरी न्यूमरेटर जो है वो छोटा है किससे? डिनोमिनेटर से। किस फॉर्म में है ये? प्रॉपर फ्रैक्शन। तो प्रॉपर फ्रैक्शन मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं हो सकता, सिर्फ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ही मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट होगा एंड मिक्स्ड फ्रैक्शन ही इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट होगा। इसलिए हम इसको कर सकते थे कन्वर्ट, तो हमने कर दिया इसे, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, one upon three multiply by fifteen upon eight, fifteen upon eight. तो हमें क्या करना है, पहले तो मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर का, वन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन कर देंगे एंड then फिर थ्री मल्टीप्लाई बाय एट कर देंगे। सिंप्लीफाई भी हो रहा है, हमें दिख रहा है, यहाँ पर करना है तो यहाँ पर भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं या मल्टीप्लाई करके हम अलग से भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी हो। वन फिफ्टीन ज़ा फिफ्टीन एंड then three eight ज़ा क्या होता है, थ्री एट ज़ा हो जाता है ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, ट्वेंटी फोर लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर अब सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, ऑफ कोर्स हो रहा है। कैसे हो रहा है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, फाइव अपॉन एट आ रहा है हमारा आंसर। तो आप हमें बताइए, मतलब मुझे बताइए कि फाइव अपॉन एट को हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कर सकते हैं क्या? सोचो जरा, कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, प्रॉपर फ्रैक्शन है। हम सिर्फ इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को ही मिक्स फ्रैक्शन में कर सकते हैं। ये हमें दिख रहा है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जिसमें न्यूमरेटर कम है, डिनोमिनेटर ज्यादा है, ठीक है। तो हम इसे बिल्कुल भी किस फॉर्म में नहीं कर सकते, मिक्स फॉर्म में नहीं कर सकते। मतलब हमारा आंसर कहाँ तक ही रहेगा, हमारा आंसर फाइव अपॉन एट तक ही रहेगा। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, eleven upon two multiply by three upon ten. तो इसे भी हम सॉल्व कर लेंगे। पहले क्या करना है हमें, product of numerator eleven multiply by three कर देंगे एंड then फिर हम क्या देखते हैं, प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर, तो टू मल्टीप्लाई बाय हो जाएगा टेन, क्योंकि टू और टेन क्या है, डिनोमिनेटर है। सॉल्व करने पे क्या आएगा, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री एंड टू टेन ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब हमारा आंसर क्या आया है, थर्टी थ्री अपॉन ट्वेंटी। अब ये सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। और अगर हम इसे मिक्स फ्रैक्शन में करना चाहे तो कर सकते हैं क्या, हमें दिख रहा है थर्टी थ्री अपॉन ट्वेंटी किस फॉर्म में है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में, ठीक है। तो हम इसे बिल्कुल कर सकते हैं मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट। कैसे करेंगे, थर्टी थ्री को किससे डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे। ट्वेंटी वन से ट्वेंटी, रिमाइंडर क्या बच रहा है, रिमाइंडर बच रहा है हमारा थर्टीन। तो हम इसे कैसे लिख देंगे, वन रिमाइंडर जो आया वो न्यूमरेटर में एंड जिससे डिवाइड हो रहा है वो डिनोमिनेटर में, वन थर्टीन अपॉन ट्वेंटी। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, वन थर्टीन अपॉन ट्वेंटी। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, four upon five multiply by twelve upon seven. तो इसे भी सेम वैसे ही करेंगे हम, पहले न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई करेंगे, four multiply by twelve and then फिर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई बाय सेवन, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करने पे हमारा आंसर क्या आएगा, फोर मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करने पे आएगा forty eight and five multiply by seven करने पे आंसर क्या आने वाला है, थर्टी फाइव आएगा। तो हमारा आंसर क्या आया है, forty eight upon thirty five. अब पहले ये बताइए कि forty eight upon thirty five simplify हो रहा है क्या? Forty eight upon thirty five simplify हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा है, लेकिन हम इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्यों करेंगे? क्योंकि ये किस फॉर्म में दिया गया है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में दिया गया है, ठीक है। तो जब हम फोर्टी एट को थर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन ज़ा क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव एंड माइनस करने पे आंसर क्या आने वाला है, थर्टीन, मतलब रिमाइंडर क्या बच रहा है, थर्टीन बच रहा है। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, one thirteen upon thirty five, मतलब मेन आंसर हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने पे क्या आया, one thirteen upon thirty five, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, कर लिया नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन थर्ड, ठीक है। मल्टीप्लाई द फॉलोइंग फ्रैक्शंस। हमें क्या दिया गया है, फ्रैक्शंस दिए गए हैं। यहाँ पर हमें दिख रहा है क्या दिया गया है, नॉर्मल फ्रैक्शन जो कि प्रॉपर फ्रैक्शन है, एंड यहाँ पर हमें दिया गया है मिक्स्ड फ्रैक्शन, ठीक है। दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा वो हमें फाइंड आउट करना है, लेकिन उससे पहले भी हमें क्या करना पड़ेगा, मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना रहेगा। ये मैं आपको कहाँ पर सिखा चुकी हूँ, इससे पहले जो एक्सरसाइज करी थी उसमें भी सिखाया था, ठीक है। जो टॉपिक्स हमने पढ़े इससे पहले, exercise 2.2 से पहले, इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था, ठीक है। पहले क्या करना रहता है, हमें मिक्स्ड फ्रैक्शन को कन्वर्ट करना रहता है किसमें, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, एंड then जब हमें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मिल जाता है तब हम उसको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो जब हम करेंगे इसे सॉल्व तो पहले क्या होगा, फोर का मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव से, क्या होगा, फोर का मल्टीप्लाई फाइव से, एंड then जो आंसर आएगा उसको हम किस में प्लस कर देंगे, उसमें हम प्लस कर देंगे वन को, ठीक है। कैसे होगा करके देखते हैं सॉल्व। फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव हो जाएगा एंड उसमें प्लस वन हो जाएगा, एंड डिनोमिनेटर में हमें क्या दिया गया है, डिनोमिनेटर में हमें फोर दिया गया है, तो यहाँ पर भी हम क्या लिख देंगे, फोर लिख देंगे। फोर फाइव हो जाता है twenty plus one and denominator में क्या है, फोर है। ट्वेंटी प्लस वन करेंगे तो आंसर क्या आने वाला है, ट्वेंटी वन। हमारा आंसर क्या आ रहा है, ट्वेंटी वन अपॉन फोर आ रहा है। ये हमें क्या मिल गया, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में मिल गया, ठीक है। तो अब हम कर देंगे इसे solve. Two upon five multiply by क्या करना है, ट्वेंटी वन अपॉन फोर करना है, ठीक है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, पहले तो या तो हम सिंप्लीफाई कर दें, जैसे टू और फोर को हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, या फिर पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं। प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर रहता है as per formula, two multiply by Twenty one and then product of denominator five multiply by four ठीक है? ऐसे ही रहेगा। जब टू का मल्टीप्लाई हम कर देंगे ट्वेंटी वन से तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा forty two and five four का क्या आएगा? ट्वेंटी। फोर्टी टू अपॉन ट्वेंटी हमारा आंसर आया है। अब हम इसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। टू ट्वेंटी वन ज़ा फोर्टी टू, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या आ रहा है? ट्वेंटी वन अपॉन टेन आ रहा है। अब इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते, लेकिन इसको मिक्स फ्रैक्शन में कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ये किस फॉर्म में है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में है। तो मिक्स फ्रैक्शन को जब हम कन्वर्ट करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा? ट्वेंटी वन को किससे डिवाइड करना पड़ेगा? टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो क्या आएगा आंसर? टू ज़ा ट्वेंटी एंड रिमाइंडर क्या बच रहा है? वन बच रहा है। तो अब हम इसे कैसे लिख सकते हैं? टू एंड जो रिमाइंडर बच रहा है न्यूमरेटर में चला जाएगा एंड जिससे डिवाइड किया है वो डिनोमिनेटर में चला जाएगा। तो हमारा आंसर क्या है आ रहा है? टू वन अपॉन टेन हमारा आंसर आ रहा है। तो यही था, ऐसे ही हमें सॉल्व करना था। पहले हमें मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में करना था एंड then फिर दोनों फ्रैक्शंस को क्या करना था? मल्टीप्लाई करना था। मल्टीप्लाई करने पे हमारा आंसर क्या आया? ट्वेंटी वन अपॉन टेन आया, जो कि क्या है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जब हमें मिलता, हमें पता है हम उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमने क्या कर दिया? उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया। तो हमारा आंसर क्या है? टू वन अपॉन टेन। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Six two upon five multiply by seven upon nine. अब हमें क्या दिख रहा है? ये हमें दिख रहा है किस फॉर्म में? प्रॉपर फ्रैक्शन, ठीक है। ये हमें किस फॉर्म में दिख रहा है? मिक्स्ड फ्रैक्शन। तो हमें हमेशा की तरह पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में करना होगा कन्वर्ट। तो कर लेते हैं हम। क्या है? सिक्स टू अपॉन फाइव। तो पहले तो क्या हो जाएगा? फाइव को हम कर देंगे सिक्स से मल्टीप्लाई एंड उसमें क्या प्लस कर देंगे? टू। डिनोमिनेटर में हमें क्या दिख रहा है? फाइव दिख रहा है, तो डिनोमिनेटर में हम लिख देंगे फाइव। अब हम क्या कर देंगे? सॉल्व कर देंगे। फाइव सिक्स का क्या होता है? थर्टी। तो हम यहाँ पे लिख देंगे थर्टी प्लस टू। डिनोमिनेटर में अभी भी क्या है? फाइव है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या आ रहा है? थर्टी टू अपॉन फाइव हमारा आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है आंसर? Thirty two upon five. तो हम कर देते हैं इसे सॉल्व। मिक्स फ्रैक्शन पे कन्वर्ट करने पे हमारा आंसर आया thirty two upon five and यहाँ पर क्या है? सेवन अपॉन नाइन है, ठीक है। ऐसे ही है ना, सेवन अपॉन नाइन। उसके बाद हमें क्या करना है? As per formula product of numerators thirty two multiply by seven and then फिर product of denominators फाइव मल्टीप्लाई बाय नाइन, तो आंसर क्या आएगा? कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, सिंप्लीफाई तो कुछ हो नहीं रहा है, तो डायरेक्ट हम मल्टीप्लाई कर देंगे। थर्टी टू को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आने वाला है? टू ट्वेंटी फोर हमारा आंसर आएगा। क्या आएगा? टू ट्वेंटी फोर हमारा आंसर आएगा। एंड फाइव नाइन ज़ा क्या होता है? फाइव नाइन ज़ा हो जाता है फोर्टी फाइव, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? Two twenty four divided by forty five. क्या आ रहा है answer? Two twenty four divided by forty five. अब हमें दिख रहा है क्या? Two twenty four divided by forty five किस फॉर्म में है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है। तो हमें करना क्या है? उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में करना है। मैंने इससे पहले आपको करवा दिया है, तो आप ये खुद करेंगे। आंसर हमारा two twenty four upon forty five बिल्कुल सही है, बस इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में आपको करना है एंड कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या आंसर आया। ठीक है, तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Three upon two multiply by five one upon three. ठीक है, तो हमें दिख रहा है ये किस फॉर्म में है? मिक्स्ड फ्रैक्शन फॉर्म में है। हमें क्या करना है? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देना है। ठीक है, तो हम करेंगे कन्वर्ट फाइव वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो पहले क्या हो जाएगा? थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव से एंड उसमें हमें क्या प्लस करना है? प्लस वन। ठीक है, एंड डिनोमिनेटर में हमें क्या दिख रहा है? थ्री दिख रहा है, तो डिनोमिनेटर में हम लिख देंगे थ्री। थ्री फाइव का क्या होता है? फिफ्टीन होता है एंड प्लस वन, तो आंसर क्या बन रहा है हमारा? Fifteen plus one sixteen upon three. तो मतलब मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने पे हमारा आंसर क्या आ रहा है? सिक्सटीन अपॉन थ्री आ रहा है। तो हम कर लेते हैं इसे solve. Three upon two multiply by sixteen upon three. अगर हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं तो यहाँ पर भी सिंप्लीफाई हो रहा है, थ्री से थ्री कट जाएगा एंड टू एंड सिक्सटीन कट जाएगा। अगर हमें ऐसे नहीं करना है, पहले मल्टीप्लाई करना है, तो हम वो वैसे भी कर सकते हैं। सिक्सटीन थ्री ज़ा क्या हो जाएगा? सिक्सटीन थ्री ज़ा हो जाएगा फोर्टी एट एंड टू थ्री ज़ा क्या हो जाएगा? पहले तो हम ऐसे लिख देंगे three multiply by sixteen and then two multiply by three. Answer क्या आएगा? थ्री को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करने पे आंसर आ जाएगा हमारा फोर्टी एट एंड टू थ्री ज़ा सिक्स। अब कुछ कट रहा है क्या? सिंप्लीफाई हो रहा है क्या कुछ? देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स है, सिक्स की टेबल में फोर्टी एट आता है, कितनी बार में आता है? सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या आ रहा है हमारा? एट आ रहा है। एट क्या है? होल नंबर है। इसे ना हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत है, ना मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत है। हमारा आंसर सिर्फ क्या है? एट ही है। ठीक है, तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन।
कर लिया आपने note down. Next question solve करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, five upon six multiply by two three upon seven. तो हमें क्या करना है, पहले तो इसे किस में कन्वर्ट कर देंगे, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो कर लेते हैं हम solve. Two three upon seven, तो पहले क्या हो जाएगा, सेवन का मल्टीप्लाई टू से एंड उसमें क्या प्लस हो जाएगा, थ्री प्लस हो जाएगा। एंड डिनोमिनेटर में हमें दिख रहा है क्या, सेवन दिख रहा है। सेवन टू जा क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। फोर्टीन प्लस हम कर देंगे थ्री एंड डिनोमिनेटर में क्या है, डिनोमिनेटर में है सेवन, ठीक है। फोर्टीन प्लस थ्री करेंगे, आंसर क्या आएगा, सेवनटीन आएगा, ठीक है। तुम्हारा आंसर क्या आ रहा है, सेवनटीन अपॉन सेवन। क्या आ रहा है आंसर, सेवनटीन अपॉन सेवन आ रहा है। तो हम कर लेते हैं इसे solve. Five upon six multiply by seventeen upon seven. क्यों लिखा, क्योंकि हमने इसको कर दिया है कन्वर्ट किस फॉर्म में, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में कर दिया है कन्वर्ट, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व कर देंगे। पहले क्या होगा, product of numerators five multiply by seventeen हो जाएगा एंड then फिर product of denominators six multiply by seven हो जाएगा। सेवनटीन फाइव का कितना होता है, एटी फाइव होता है, ठीक है। एंड सिक्स सेवन का कितना हो जाएगा, कितना होगा, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, अगर हो रहा है तो आपको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है एंड नहीं हो रहा है तो क्या करना है, अगर मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो रहा है तो मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। पहले तो बताइए ये सिंप्लीफाई हो रहा है, हो रहा है क्या सिंप्लीफाई? नहीं हो रहा है, लेकिन हमें दिख रहा है क्या ये किस फॉर्म में है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में है। तो आप किस फॉर्म में कर सकते हैं इसे कन्वर्ट, मिक्स्ड फ्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो करना किसे है, आपको ही करना है, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से इससे प्रीवियस एक्सरसाइज में भी सिखाया एंड इस एक्सरसाइज में भी सिखाया कि कैसे कन्वर्ट करना है, तो इतना तो आप कर ही सकते हो, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, three two upon five multiply by four upon seven. तो क्या करेंगे हम, ये मिक्स फ्रैक्शन में दिख रहा है, हमें कन्वर्ट करना होगा, कर लेते हैं कन्वर्ट। थ्री टू अपॉन फाइव है तो क्या करेंगे, फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री से एंड उसमें क्या प्लस कर देंगे, टू प्लस कर देंगे एंड डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस टू एंड यहाँ पर क्या है डिनोमिनेटर में, फाइव है, ठीक है। फिफ्टीन प्लस टू करेंगे, आंसर क्या आएगा, सेवनटीन आएगा, ठीक है। एंड डिनोमिनेटर में अभी भी क्या है, फाइव है। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, जब हमने मिक्स्ड फ्रैक्शन को कन्वर्ट किया, सेवनटीन अपॉइंट फाइव हमारा आंसर आ रहा है। तो कर लेते हैं हम सॉल्व।
क्या लिखेंगे यहाँ पे, सेवनटीन अपॉन फाइव लिखेंगे and then multiply by four upon seven, ठीक है, कर लिया हमने। अब देखिए कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स रहता है तो seventeen multiply by four and then फिर क्या रहता है, प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय सेवन कर देंगे क्योंकि फाइव और सेवन क्या है डिनोमिनेटर, सेवनटीन एंड फोर क्या थे न्यूमरेटर्स थे, ठीक है। एंड then फिर हम क्या करेंगे, अब <clears throat> अब हम कर देंगे सेवनटीन को फोर से मल्टीप्लाई, सेवनटीन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, सेवनटीन को फोर से मल्टीप्लाई करने पे हमारा आंसर आ रहा है सिक्सटी एट, तो यहाँ पे लिख देंगे हम सिक्सटी एट एंड फाइव सेवन ज़ा क्या आएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। अब देखिए ये कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, हो रहा है क्या, सिक्सटी एट को जब हम थर्टी फाइव से कर रहे हैं डिवाइड तो कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है, नहीं हो रहा है। Sixty eight upon thirty five simplify नहीं होगा, तो हमारा answer sixty eight upon thirty five है। लेकिन sixty eight upon thirty five क्या है, sixty eight upon thirty five है mixed fraction, sorry mixed fraction नहीं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। तो हमें करना क्या है, कन्वर्ट कर देना है उसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो कन्वर्ट कर सकते हैं आप, कैसे कर सकते हैं, होमवर्क है वैसे तो, लेकिन एक मैं कर देती हूँ सॉल्व। थर्टी फाइव वन सा थर्टी फाइव, तो रिमाइंडर क्या बच रहा है यहाँ पे, थ्री बच रहा है, एंड यहाँ पे क्या बच रहा है, यहाँ पर भी थ्री बच रहा है, ठीक है, रिमाइंडर थर्टी थ्री हो गया। तो कैसे लिखेंगे हम, क्वेश्चन को लिख देंगे वन एंड न्यूमरेटर में जाएगा क्या, रिमाइंडर चला जाएगा थर्टी थ्री एंड जिससे डिवाइड हो रहा है वो चला जाएगा किसमें, डिनोमिनेटर में। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, हमारा आंसर आ रहा है one thirty three upon thirty five. तो ऐसे ही मिक्स फ्रैक्शन में करना है कन्वर्ट, आपको ही करना है। इससे पहले के दो क्वेश्चंस में मैंने आपको होमवर्क दिया है, उसको किस में कन्वर्ट करना है, मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है एंड बताना किसमें है, कमेंट सेक्शन में बताना है। और वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो करना क्या है, लाइक कर देना है, कमेंट कर देना है एंड शेयर कर देना है अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी पूरी पूरी एक्सरसाइज के एक एक क्वेश्चंस मुझसे पढ़ लें, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चंस है, बहुत ही इजी एक्सरसाइज है, ठीक है। तो आपको बहुत ही अच्छे से करना है, फुल मार्क्स लाने हैं। अगर कुछ भी पूछ लिया इस चैप्टर में से, इस चैप्टर क्या किसी भी चैप्टर में से अच्छे से पूछ लिया गया, अगर आप पढ़े हो मुझसे तो आपके अच्छे मार्क्स ही आएंगे। I know that. पढ़ना है आपको, बैठना है, रोज क्लासेस आ रही हैं, ठीक है, तो रोज क्लासेस लेनी है, पढ़ना है अच्छे से, जो भी सॉल्व कराया जा रहा है आपको भी सॉल्व करना है, बस और कुछ नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, two three upon five multiply by three. तो हम क्या करेंगे, पहले तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया गया है उसे सॉल्व कर देंगे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। क्या है मिक्स्ड फ्रैक्शन में, टू थ्री अपॉन फाइव, तो क्या होगा, five multiply by two उसमें क्या प्लस कर देंगे, थ्री प्लस कर देंगे। एंड डिनोमिनेटर में हमें दिख रहा है फाइव, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा फाइव। फाइव टू ज़ा क्या हो जाएगा, टेन, यहाँ पर क्या है प्लस थ्री एंड डिनोमिनेटर में क्या है फाइव है। टेन प्लस थ्री कर देंगे, आंसर क्या आ जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। एंड then denominator में क्या है फाइव है, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है थर्टीन अपॉन फाइव आ रहा है। ठीक है, तो हम कर देंगे इसे solve, thirteen upon five multiply by three, क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय थ्री। अब हमें दिख रहा है थ्री के नीचे कुछ भी नहीं दिया गया है, इसका मतलब क्या है थ्री के नीचे हम मान लेंगे डिनोमिनेटर में क्या है वन है। ठीक है, तो थर्टीन मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे, क्योंकि क्या करना रहता है हमें as per formula products of numerator, ठीक है, product of numerators and then फिर प्रोडक्ट ऑफ डिनोमिनेटर्स, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। थर्टीन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आने वाला है थर्टी नाइन आएगा, एंड फाइव को वन से करेंगे तो आंसर क्या आएगा फाइव आएगा। तो हमारा आंसर क्या आया है थर्टी नाइन अपॉन फाइव। ये सिंप्लीफाई हो रहा है क्या मैम? बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो हमें करना क्या है, मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देना है, क्योंकि थर्टी नाइन अपॉन फाइव क्या है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है। ठीक है, सॉल्व करने पे क्या आएगा फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड रिमाइंडर बच रहा है फोर। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं, हम इसे लिखेंगे सेवन फोर अपॉन फाइव। ठीक है, तो ये आंसर क्या आया हमारा सेवन फोर अपॉन फाइव आया है हमारा आंसर। आप कर लीजिए इसे नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, three four upon seven multiply by three upon five. तो करना क्या है, मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया गया है, हमें किस में करना पड़ेगा, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना रहेगा। तो कर लेते हैं हम इसे कन्वर्ट। क्या है थ्री थ्री फोर अपॉन सेवन। कैसे करेंगे हम, सेवन का मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, थ्री से, एंड प्लस क्या हो जाएगा फोर प्लस हो जाएगा। ठीक है, प्लस फोर कर देंगे एंड डिनोमिनेटर में क्या है सेवन है, तो डिनोमिनेटर में क्या चला जाएगा सेवन चला जाएगा। सेवन थ्री से क्या होता है ट्वेंटी वन, यहाँ पे आएगा twenty one plus four and denominator में क्या है सेवन है। ट्वेंटी वन प्लस फोर कर देंगे, आंसर क्या आएगा ट्वेंटी फाइव आएगा एंड डिनोमिनेटर में अभी भी क्या है सेवन है। तो हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या आया आंसर ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन। तो हमें क्या क्या करना है, यहाँ पे हमें सॉल्व कर देना है। Twenty five upon seven multiply by three upon five कर देंगे। वैसे तो यहाँ पे सिंप्लीफाई हो रहा है फाइव और ट्वेंटी फाइव का, आपको यहाँ पे सिंप्लीफाई करना है, यहाँ पे कर सकते हो। मल्टीप्लाई करने के बाद सिंप्लीफाई करना है तो आप वैसे भी कर सकते हो। तो पहले क्या आ जाएगा प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स, तो ट्वेंटी फाइव और थ्री न्यूमरेटर्स है, उनका क्या कर देंगे हम प्रोडक्ट कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे and then product of denominator seven multiply by five हो जाएगा, क्योंकि सेवन और फाइव क्या है डिनोमिनेटर्स हैं। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा? 25 को जब हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा 75 एंड 7 को जब हम 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे आंसर क्या आएगा? 35। क्या है आंसर? 75 डिवाइडेड बाय 35। आप बताइए 75 एंड 35 सिंप्लीफाई हो रहा है क्या? जल्दी से बताइए। हो रहा है मैम, तो कैसे करेंगे? 5 से कट रहा है, 5 सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड 5 फिफ्टीन ज़ा सेवेंटी फाइव, ठीक है, 5 फिफ्टीन ज़ा सेवेंटी फाइव होता है। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? फिफ्टीन अपॉन सेवन आ रहा है। ये किस फॉर्म में हमें दिख रहा है? हमें दिख रहा है मैम ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन फॉर्म में, तो हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे? मिक्स फ्रैक्शन फॉर्म में कर देंगे। जब 15 को हम 7 से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा? टू ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर बच रहा है 1, तो हम इसे कैसे लिख देंगे? हम इसे लिख देंगे 2, 1 चला जाएगा किसमें? रिमाइंडर जो है चला जाएगा न्यूमरेटर में एंड जिससे डिवाइड किया गया है वो चला जाएगा डिनोमिनेटर में। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? टू वन अपॉन सेवन हमारा आंसर आ रहा है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। मजा आ रहा है तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। करते हैं आगे सॉल्व। आगे क्या है? आगे हमारा क्वेश्चन आ गया question number 4, which is greater. मतलब हमें ये दो चीजें दी गई हैं, हमें बताना है कौन सी ग्रेटर है, कौन सी ग्रेटर है। यहाँ पे बीच में हमें क्या दिख रहा है? यहाँ पर भी ऑफ, यहाँ पर भी ऑफ। मतलब पहले तो हमें इसे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, मतलब यहाँ पर भी मल्टीप्लाई है एंड यहाँ पर भी क्या है? मल्टीप्लाई। मतलब पहले ये जो दो इक्वेशंस हैं, पहले ये जो दो इक्वेशंस दिख रही हैं, ये जो दो क्वेश्चंस दिख रहे हैं, ये दो fractions दिख रहे हैं, इनको क्या करना है? सिंप्लीफाई करना है। एंड then जो आंसर आएगा इन दोनों का, उसमें से बताना है कौन सा ग्रेटर है। क्या बताना है? कौन सा ग्रेटर है। ये है हमारा क्वेश्चन। पहले इसको सिंप्लीफाई करना है एंड इसको सिंप्लीफाई करना है एंड then फिर जो आंसर आएगा उसमें से बताना है कौन सा ग्रेटर है। तो कर लेते हैं हम सॉल्व, ठीक है। कैसे करेंगे सॉल्व? पहले हम ये वाला पार्ट सॉल्व करते हैं, two upon seven of three upon four, ठीक है। करेंगे इसे solve, two upon seven, two upon seven multiply by three upon four, ठीक है। सिंप्लीफाई करना हो तो इसमें भी कर सकते हैं, वरना क्या करेंगे हम यहाँ पर कर देते हैं two multiply by three Seven multiply by four as per as per क्या, एज पर फॉर्मूला, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, यहाँ पर सिक्स आ रहा है एंड सेवन फोर आ जाएगा ट्वेंटी एट, ठीक है, यही आएगा आंसर। अब देखिए ये सिंप्लीफाई हो रहा है, ऑफ कोर्स मैम हो रहा है, कैसे हो जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड टू फोर्टीन ज़ा ट्वेंटी एट, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, थ्री अपॉन फोर्टीन हमारा आंसर आ रहा है। सिंप्लीफाई करने पे हमारा आंसर क्या आया, थ्री अपॉन फोर्टीन आया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें ये वाला सॉल्व करना है, थ्री अपॉन फाइव और फाइव अपॉन एट। कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे ये किया वैसे ही तो करेंगे, ठीक है। थ्री अपॉन फाइव ऑफ लिखा गया, उसकी जगह हो जाएगा क्या, मल्टीप्लीकेशन का साइन लग जाएगा एंड then फिर फाइव अपॉन एट। सिंप्लीफाई यहाँ पे हम डायरेक्ट कर सकते हैं, फाइव से फाइव कट जाएगा, या फिर एज पर फॉर्मूला कैसे, थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ न्यूमरेटर्स रहता है, एंड then फिर फाइव मल्टीप्लाई बाय एट, ठीक है। थ्री फाइव से क्या आ जाएगा आंसर, फिफ्टीन आ जाएगा एंड फाइव एट से क्या हो जाता है, फाइव एट हो जाता है फोर्टी, ठीक है। तो अब हम कर सकते हैं क्या इसे सिंप्लीफाई, ऑफ कोर्स कर सकते हैं, फाइव की टेबल से कट रहा है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, थ्री अपॉन एट आ रहा है। अब आप मुझे बताइए three upon fourteen and three upon eight में से कौन सा बड़ा है, क्या आप बता सकते हैं क्या ये बड़ा है या ये बड़ा है? सोचिए और बताइए मुझे, बता सकते हैं क्या आप मुझे? नहीं मैम नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर क्या है, डिफरेंट हैं, अलग हैं। जब तक डिनोमिनेटर सेम ना हो हम बिल्कुल नहीं बता सकते, क्योंकि ये क्या है, अनलाइक टर्म्स है। हमें क्या दिया गया है, एक दिया गया हमें थ्री अपॉन फोर्टीन एंड एक हमें दिया गया है थ्री अपॉन एट, एंड बीच में क्या है, बीच में है और। इन दोनों में से हम कैसे बता देंगे जब हमें यही नहीं पता, जब हमें पता है कि दोनों क्या है, अलग अलग हैं, अनलाइक टर्म्स है, because denominator same नहीं है। पहले हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों के डिनोमिनेटर सेम करने पड़ेंगे। उसके लिए हमें लेना पड़ेगा एलसीएम। एलसीएम हम ले लेंगे किसका, फोर्टीन का एंड एट का। तो आंसर क्या आएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर एंड ये सेवन ऐसे कैसे ही रहेगा। एलसीएम लेना तो आपको आता ही होगा, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है हमारा, एलसीएम क्या आ रहा है, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो हमारा एलसीएम क्या आ रहा है, एलसीएम करने पे आंसर हमारा आ रहा है फिफ्टी सिक्स। मतलब एलसीएम क्या आया, यहाँ पर लिख देते हैं, एलसीएम हमारा आया है फिफ्टी सिक्स। उसके बाद क्या करना रहता है, हमेशा की तरह आपको सिखाया गया है, पहले की वीडियोस में भी सिखाया है मैंने, थ्री अपॉन फोर्टीन है, इक्वल टू के इस तरफ डिनोमिनेटर में हम क्या लिख देंगे, जो एलसीएम आया है वही हम लिख देंगे, ठीक है। फोर्टीन की टेबल में फिफ्टी सिक्स आता है क्या? हाँ मैम आता है। कितनी बार में? फोर बार में आता है। यहाँ पर भी हम मल्टीप्लाई कर देंगे फोर का, तो आंसर क्या बन रहा है यहाँ पे, ट्वेल्व बन जाएगा, ठीक है। Then फिर हम थ्री अपॉन एट को भी लिख देंगे ऐसे ही, सामने क्या आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा डिनोमिनेटर साइड। हमें पता है एट सेवन से फिफ्टी सिक्स होता है, तो यहाँ पर भी हम मल्टीप्लाई करेंगे क्या, सेवन का, तो हमारा आंसर क्या आएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब हमें क्या मिला गया, हाँ हमें क्या मिल गया है, हमें मिल गया है डिनोमिनेटर सेम, दोनों क्या बन गए, लाइक टर्म्स, न्यूमरेटर अलग है, एक का है twelve upon fifty six and एक का क्या है twenty one upon fifty six, ठीक है। तो अब हमें दिख रहा है क्या, बीच में क्या है, और, और मतलब हमें बताना है कौन सा बड़ा है। बता सकते हो क्या कौन सा बड़ा है? नीचे का क्या है, लाइक टर्म्स है फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सिक्स, हमें क्या देखना पड़ेगा, सिर्फ न्यूमरेटर देखना पड़ेगा। एक है ट्वेल्व, इस तरफ क्या है ट्वेल्व एंड एक में क्या है ट्वेंटी वन। हमें साफ साफ दिख रहा है ट्वेंटी वन बड़ा है, कौन सा बड़ा है, ये वाला बड़ा है, तो ये वाला क्या था, थ्री अपॉन एट था, ठीक है, ये वाला बड़ा है ट्वेंटी वन अपॉन फिफ्टी सिक्स, ये क्या था, थ्री अपॉन एट था। थ्री अपॉन एट जो है वो क्या सॉल्व करने पे आया था, three upon five multiply by five upon eight, यही सॉल्व करने पे आया था, ये वाला सॉल्व करने पे, मतलब ये क्या है, ये वाला है ग्रेटर, ठीक है। कौन सा ग्रेटर है, कौन सा ग्रेटर है, three upon five of five upon eight क्या है, ग्रेटर। क्या पूछा था, which is greater, तो हमने पूरा उसे सॉल्व करके देखा है, सिंप्लीफाई करने पे डिनोमिनेटर्स इक्वल नहीं आ रहे थे, इसलिए हम बता ही नहीं पा रहे थे क्या कि कौन सा ग्रेटर है। तो पहले हमने क्या किया, एलसीएम लिया, उसको सिंप्लीफाई किया, सॉल्व किया, सॉल्व करने पे हमें डिनोमिनेटर जो है इक्वल मिल गए एंड then फिर हमने कंपेयर किया, हमें समझ आ गया three upon five of five upon eight क्या है, ग्रेटर है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सेम वही क्वेश्चन है, हमें ग्रेटर का बताना है, ठीक है। सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, कैसे, one upon two of six upon seven, पहले तो ये सिंप्लीफाई करेंगे, सॉल्व करेंगे एंड then फिर two upon three of three upon seven solve करेंगे। तो कर लेते हैं हम इसे सॉल्व। पहले क्या है वन अपॉन टू, पहले क्या है वन अपॉन टू है, ठीक है, ऑफ लिखा गया है तो मल्टीप्लाई करेंगे एंड then फिर यहाँ पे क्या है सिक्स अपॉन सेवन है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, As per formula product of numerators one multiply by six करेंगे एंड यहाँ पे product of denominators two multiply by seven हो जाएगा। वन सिक्स होता है वन सिक्स सिक्स एंड टू सेवन हो जाता है फोर्टीन। अब हम इसे क्या करेंगे, अब हम इसे करेंगे सिंप्लीफाई, क्योंकि सिक्स और फोर्टीन आ रहे हैं दोनों टू की टेबल में। टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो आंसर क्या आ रहा है हमारा, थ्री अपॉन सेवन हमारा आंसर आ रहा है। ठीक है, ऐसे ही सेम हम इसको भी सिंप्लीफाई कर देंगे। कैसे करेंगे, टू अपॉन थ्री ऑफ लिखा हुआ है मतलब मल्टीप्लाई होगा एंड then फिर यहाँ पे क्या है थ्री अपॉन सेवन। ठीक है, टू थ्री का क्या होता है, पहले हम क्या करेंगे, product of numerators two multiply by three and then फिर product of denominators three multiply by seven. तो आंसर क्या आ रहा है, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, ठीक है, ये सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, आंसर हमारा आया सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी वन, ये सिंप्लीफाई हो रहा है, ऑफकोर्स थ्री की टेबल से होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सॉरी थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो आंसर क्या आ रहा है टू अपॉन सेवन। ठीक है, एक का आंसर हमें मिला है थ्री अपॉन सेवन, दूसरे का आंसर हमें मिला है टू अपॉन सेवन। अब हमें दिख रहा है दोनों में क्या इक्वल है, दोनों में सेवन जो है डिनोमिनेटर है, हमें एलसीएम लेने की जरूरत ही नहीं है कि क्योंकि दोनों क्या है लाइक टर्म्स हैं। हमें जस्ट क्या देखना पड़ेगा, हमें जस्ट देखना पड़ेगा न्यूमरेटर में क्या है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पे टू है, दोनों में से कौन सा बड़ा है, हमें दिख रहा है थ्री अपॉन सेवन क्या है, बड़ा है। ठीक है, ये कौन सा वाला था, कौन सा सॉल्व करने पे हमें ये आंसर मिला था, ये वाला सॉल्व करने पे हमें आंसर मिला था। तो यहाँ पर कौन सा ग्रेटर है, which is greater, one upon two of six upon seven क्या है, ग्रेटर है। ठीक है, तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। करते हैं अब next question solve. Next question क्या है, क्वेश्चन फाइव, जो कि क्या है, वर्ड प्रॉब्लम है। क्या बोल रहा है, Sally plants four saplings in a row in her garden. मतलब सैली क्या कर रही है, अपने गार्डन में, अपने गार्डन में फोर सैपलिंग्स लगा रही है, प्लांट कर रही है, ट्रीज है, ठीक है, मतलब प्लांट्स है वो, and in a row, row में कर रही है। रो क्या होता है, रो इस फॉर्म में होते हैं, कॉलम इस फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो वो क्या कर रही है, रो में उगा रही है। कितनी सैपलिंग, फोर सैपलिंग्स उगा रही है, ठीक है। कितनी सैपलिंग, फोर सैपलिंग्स उगा रही है, एक यहाँ पे उगाएगी, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, क्योंकि फोर उगा रही है, ठीक है। कहाँ पे, in her garden. The distance between two adjacent sapling is three upon four metre. क्या बोला गया है, दो सैपलिंग के बीच में डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस है थ्री अपॉन फोर मीटर। कितने का डिस्टेंस है? थ्री अपॉन फोर मीटर का डिस्टेंस है दो एडजेसेंट सैपलिंग्स में। एडजेसेंट मींस एक के बाद एक, ठीक है। Find the distance between the first and the last sapling. क्या बोला गया है? फर्स्ट एंड लास्ट सैपलिंग के बीच का हमें क्या बताना है? डिस्टेंस बताना है। कैसे बताएंगे हम? हमें पता है यहाँ पर दो एडजेसेंट सैपलिंग के बीच का डिस्टेंस क्या है? थ्री अपॉन फोर मीटर। तो यहाँ पर भी सेम वही होगा, थ्री अपॉन फोर मीटर। यहाँ पर भी सेम होगा थ्री अपॉन फोर मीटर। मतलब हो क्या रहा है, थ्री बार हमने क्या मल्टीप्लाई कर देना है, थ्री अपॉन फोर मीटर, तो हमारा क्या निकल जाएगा, ये पूरा डिस्टेंस निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा? फर्स्ट एंड लास्ट सैपलिंग के बीच का डिस्टेंस निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी थ्री अपॉन फोर, यहाँ पर भी थ्री अपॉन फोर, यहाँ पर भी थ्री अपॉन फोर। या तो हम उसे ऐसे कर सकते हैं three upon four plus three upon four plus three upon four, तो फर्स्ट से लेकर लास्ट तक की सैपलिंग की क्या निकल जाएगी, डिस्टेंस निकल जाएगी। या फिर इसे और इजी हम बना सकते हैं, तीन बार थ्री अपॉन फोर को प्लस करने से अच्छा है three multiply by three upon four कर दें, क्योंकि तीन गैप है यहाँ पे, ठीक है, इक्वल है वो भी, तो three multiply by three upon four कर देंगे, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करना है इसे, इसे कैसे सॉल्व करेंगे हम, इसे हम ऐसे सॉल्व करेंगे, क्या निकालना क्या हमें, distance between first and last sapling. तो डिस्टेंस क्या होगा, डिस्टेंस कैसे निकल जाएगा, three multiply by three upon four हम कर देंगे, ठीक है। क्यों किया अभी मैंने बताया जस्ट, बस वही करना है यहाँ पर। तो क्या हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड यहाँ पर कुछ नहीं है, वन मान लेंगे, वन फोर ज़ा फोर। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, नाइन अपॉन फोर। किस में आना चाहिए, मीटर में, क्योंकि यहाँ पर भी हमें क्या दिया गया है, मीटर दिया गया है। नाइन अपॉन फोर मीटर हमें किस फॉर्म में दिख रहा है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, तो हम इसे मिक्स फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, वन बच रहा है, ठीक है। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, two one upon four metre. तो हमारा आंसर क्या है यहाँ पे, हमारा आंसर क्या आया यहाँ पे, two one upon four metre हमारा आ गया आंसर। बहुत ही सिंपल था, ठीक है। कर लीजिए फिर आप इसे नोट डाउन। समझ आया आपको? दो एडजेसेंट सैपलिंग बोला है, distance between two adjacent sapling कितना डिस्टेंस था, थ्री अपॉन फोर। ऐसे ही चार सैपलिंग है, हमें फर्स्ट से लेके लास्ट तक का निकालना है। हमें दिख रहा है डिस्टेंस कितनी बार कवर हो रहा है, तीन बार कवर हो रहा है, तो हम three multiply by three upon four कर देंगे। तो हमारा आंसर नाइन अपॉन फोर आया, जो कि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में था, हमने कन्वर्ट कर दिया उसको किसमें, मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, two one upon four metre आ रहा है। I hope आपको समझ आया हो। अगर अच्छी लग रही है वीडियो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कर दीजिए।
ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स। ये भी क्या है, ये भी वर्ड प्रॉब्लम है। Lipika read a book for one three upon four hours every day. Lipika क्या कर रही है, रीड कर रही है। क्या रीड कर रही है, बुक रीड कर रही है। कितने घंटे, one three upon four hours, जो कि किस फॉर्म में दिया गया है, मिक्स्ड फॉर्म में दिया गया है, मिक्स्ड फ्रैक्शन फॉर्म में दिया गया है। हर दिन, मतलब लिपिका हर दिन इतने घंटे पढ़ती है, ठीक है। She reads the entire book in six day, मतलब पूरी बुक उसने कितने दिनों में कंप्लीट करी, छह दिन में कंप्लीट कर दी, ठीक है। How many hours in all were required by her to read the book, तो बोला गया उसने कितने घंटे पढ़ा होगा जो उसने छह घंटे में पूरी बुक कंप्लीट कर दी। तो हम कैसे करेंगे इसे सॉल्व, देखते हैं जरा, ठीक है। एवरी डे, हर दिन, मतलब वन डे वो कितना पढ़ रही है, मतलब हर दिन पढ़ रही है वो कितना, one three upon four hours. तो पहले तो हम क्या कर देंगे, इसे कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। कैसे कन्वर्ट होगा, फोर का मल्टीप्लाई वन से कर देंगे, प्लस थ्री हो जाएगा। जैसे कि हम करते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, बिल्कुल वैसे ही करेंगे। डिनोमिनेटर में फोर है, फोर वन ज़ा फोर plus three, and denominator में अभी भी क्या है, फोर है। तो यहाँ पर क्या है, seven upon four, seven upon four क्या है, आवर्स है, ठीक है। सेवन अपॉन फोर क्या है, आवर्स है, ठीक है। मतलब हर दिन वो कितना पढ़ रही है, सेवन अपॉन फोर आवर्स। कितना पढ़ रही है, सेवन अपॉन फोर आवर्स पढ़ रही है। फिर उसके बाद बोला गया है तो छह दिन में उसने कितना घंटे पढ़ा होगा, how many hours in all were required by her to read the book, मतलब छह दिन में उसने कंप्लीट कर दी बुक को, तो छह दिन में वो कितने घंटे पढ़ी होगी। तो सिक्स डेज का निकालना है हमें, कितना वो पढ़ी होगी, कितने घंटे पढ़ी होगी। तो हम क्या करेंगे, सिक्स को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, सेवन अपॉन फोर से। क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है एक दिन में इतना पढ़ी है तो छह दिन में कितना पढ़ी होगी, एक से सिक्स पर आ रहे हैं, वन से सिक्स पे आ रहे हैं, तो हमें पता है जब भी हम ग्रेटर साइड जाते हैं हम क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं। वन डे का हमें दिया हुआ था, सिक्स डेज का निकालना है, हमने क्या कर दिया, सिक्स डेज का मल्टीप्लाई कर दिया किससे, सेवन अपॉन फोर से। तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पर कुछ नहीं है, वन मान लेंगे, six multiply by seven and product of denominator क्या हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई बाय फोर, ठीक है। सिक्स सेवन का क्या होता है, फोर्टी टू, एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है डिनोमिनेटर में फोर। यहाँ पर भी सिंप्लीफाई हम कर सकते थे या फिर हम एस फॉर्मूला यूज करके भी कर सकते हैं। तो ये कट रहा है, टू टू ज़ा फोर, टू ट्वेंटी वन ज़ा फोर्टी टू, तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, twenty one upon two hours, यही आ रहा है twenty one upon two hours. अब हमें क्या दिख रहा है, ट्वेंटी वन अपॉन टू किस फॉर्म में है, इम्प्रॉपर फॉर्म में। तो हम क्या कर देंगे इसे मिक्स्ड फॉर्म में, तो कैसे हो जाएगा ये, टेन ज़ा ट्वेंटी होता है, रिमाइंडर बच रहा है वन। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं? हम इसे लिख सकते हैं ten one upon two hours. हम इसे कैसे लिख सकते हैं? Ten one upon two hours. तो हमारा आंसर क्या आया है? सॉल्व करने पे हमारा आंसर आ रहा है ten one upon two hours हमारा आंसर आया है। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है कि सिक्स डेज में वो कितने घंटे पढ़ी होगी? Ten one upon two hours पढ़ी होगी, तब जाके उसकी कंप्लीट बुक रीड उसने कर लिया होगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इसे नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question seven, a car run 16 kilometre using 1 litre of petrol. क्या बोला गया है? कार जो है 16 किलोमीटर चल रही है, ठीक है। कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है? 16 किलोमीटर। कितना लीटर पेट्रोल में? 1 लीटर पेट्रोल में, ठीक है। How much distance will it cover using two three upon four litres of petrol. मतलब क्या बोला गया है, जब एक लीटर में वो एक लीटर में 16 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है तो इतने लीटर पेट्रोल में टू थ्री अपॉन फोर जो कि मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया गया है वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, हमसे बस इतना ही पूछा गया है, ठीक है। तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? हमें भी पता है, क्या पता है, एक लीटर में कितना कर रही है वो ट्रैवल, या एक, हम लिख देते हैं स्टेटमेंट ही पूरा, distance, distance travelled, distance travelled by car in 1 litre of petrol, 1 litre of petrol. कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है? Sixteen, 16 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है। तो हमें क्या निकालना है कि टू थ्री अपॉइंट फोर लीटर में वो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। तो सेम वैसे ही आ जाएगा, distance travelled by car same वही आएगा, ठीक है। इसलिए मैं ये मार्क लगा रही हूँ, सेम वही लिखना है, distance travelled by car in, in two three upon four litre of petrol. कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, हमें इसमें भी दिख रहा है 1 से ग्रेटर में जा रहे हैं हम, बस ये मिक्स्ड फॉर्म में दिया गया है। हम पहले तो इसे कन्वर्ट कर देंगे। क्या दिया गया है? टू थ्री अपॉइंट फोर दिया गया है। कन्वर्ट करने पे क्या लिखेंगे, कैसे सॉल्व होगा? 4 multiply by two plus three and denominator में हमें दिख रहा है 4, ठीक है। 4 टू ज़ा क्या होगा? 8, 8 प्लस 3 क्या हो जाएगा?
इलेवन। तो क्या आ रहा है यहाँ पे आंसर? इलेवन अपॉन फोर लीटर। यहाँ पर मैं ब्रैकेट में लिख देती हूँ इलेवन अपॉन फोर लीटर, ठीक है। इसको कन्वर्ट करने में आंसर क्या आया? Eleven upon four litre. अब हमें दिख रहा है एक लीटर में सिक्सटीन किलोमीटर उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया था, किसने? कार ने। तो two three upon four litre petrol में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगी? तो वन से हम जा रहे हैं ग्रेटर फॉर्म में, तो हम क्या करेंगे, उसे मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे हो जाएगा मल्टीप्लाई? सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय इलेवन अपॉन फोर हो जाएगा, क्योंकि हमने मिक्स फ्रैक्शन को ऑलरेडी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया है। यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पे हम वन मान लेंगे, ठीक है। अगर डायरेक्ट सिंप्लीफाई हो रहा है तो हम डायरेक्ट सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे? फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? हमारा आंसर आ रहा है फोर इलेवन ज़ा फोर्टी फोर एंड यहाँ पर वन वन ज़ा वन, मतलब आंसर क्या है? फोर्टी फोर किलोमीटर। मतलब eleven upon four litre petrol में कार कितना ट्रैवल करेगी? फोर्टी फोर किलोमीटर ट्रैवल करेगी। यही है हमारा आंसर, ठीक है। आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। समझ आया आपको कैसे आया 44 किलोमीटर? बहुत ही इजी था, ठीक है। पहले हमने सिंप्लीफाई किया, मिक्स्ड फ्रैक्शन को तो हम कर नहीं सकते सिंप्लीफाई, तो पहले हमें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना रहेगा। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद इलेवन अपॉन फोर लीटर आया है आंसर। फिर हमें जो करना था हमने वो किया, आंसर क्या आया? 44 किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question eight, provide the number in the box dash such that, मतलब हमें ये डैश फिल करना है, मतलब यहाँ पे जो डैश दिया गया ना वो हमें फिल करना है। Such that two upon three multiply by dash is equals to ten upon three. Main हमें ये दिखना है कि ये क्या दिया गया है, two upon three multiply by dash दिया गया है एंड यहाँ पर आंसर इक्वल टू के इस तरफ आंसर क्या दिया गया है, टेन अपॉन थर्टी दिया गया है। तो हम इसे कैसे करेंगे सॉल्व, कैसे करेंगे? हमें पता है क्या थ्री टेंजा क्या होता है, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का साइन तो ऑलरेडी हमें दिख रहा है। हमें पता है थ्री टेंजा क्या होता है, थ्री टेंजा होता है थर्टी, है ना, ऐसा ही होता है, थ्री टेंजा थर्टी होता है। यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, टेन लिख दिया। अब यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, टेन दिख रहा है, मतलब टू फाइव जा क्या होता है, टेन होता है, है ना। यहाँ पर टेन है, टू फाइव जा ही टेन होगा एंड थ्री टेन जा ही थर्टी होगा, मतलब यहाँ पे क्या फिल करना था हमें, फाइव अपॉन टेन फिल करना था। बॉक्स में क्या आएगा, फाइव अपॉन टेन, बहुत ही इजी है, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या बोला है, the simplest form of the number obtained is dash is, मतलब क्या बोला गया है, जो ये डैश दिया गया था ना, इसमें जो हमें नंबर ऑब्टेन हुआ है, मतलब फाइव अपॉन टेन हुआ है, उसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा। सिंपलेस्ट फॉर्म मतलब सिंप्लीफाई करना, लोवेस्ट फॉर्म में लेके आना, ठीक है, ये सब एक ही चीज रहती है। तो सिंप्लीफाई हो रहा है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। तो क्या आ रहा है आंसर? आंसर हमारा आ रहा है वन अपॉन टू। मतलब ये जो आंसर हमारा आया था फाइव अपॉन टेन, जब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आएगा? वन अपॉन टू आएगा, वन अपॉन टू आएगा। बस इतना सा ही था इसमें, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। आगे बढ़े, आगे क्या है? सेम वही क्वेश्चन है, वैसे ही ये दिया गया हमें। Provide the number in the box dash such that three upon five multiply by dash, हमारा आंसर क्या आना चाहिए? Twenty four upon seventy five आना चाहिए। क्या आना चाहिए? Twenty four upon seventy five. तो पहले हम डिनोमिनेटर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्या दिया है? सेवेंटी फाइव। फाइव की टेबल में सेवेंटी फाइव आता है क्या? बिल्कुल आता है। कितनी बार में? फाइव मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? सेवेंटी फाइव आएगा, ठीक है। ऐसे ही अब हमें न्यूमरेटर साइड देखना है। यहाँ पे ट्वेंटी फोर दिया है, हमें पता है थ्री एट क्या होता है? ट्वेंटी फोर होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? एट। हमारा फ्रैक्शन क्या बन रहा है? एट अपॉन फिफ्टीन बन रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या बोला गया है? The simplest form of the number obtained in dash is dash. मतलब यहाँ पर जो हमें नंबर ऑब्टेन्ड हुआ था eight upon fifteen, eight upon fifteen जो नंबर ऑब्टेन्ड हुआ था, इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में कर सकते हैं क्या? मतलब सिंप्लीफाई हो रहा है क्या ये एट अपॉन फिफ्टीन? बताइए आप, हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है मैम। तो क्या करेंगे? सिंप्लीफाई तो हो नहीं रहा, तो आंसर वही का वही रहेगा, मतलब एट अपॉन फिफ्टीन ही आंसर होगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ पर भी एट अपॉन फिफ्टीन आ जाएगा, क्योंकि सिंप्लीफाई हो ही नहीं रहा है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या रहेगा? एट अपॉन फिफ्टीन ही रहेगा। आया आपको समझ में? आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज होती है कंप्लीट। हमने बहुत अच्छे से exercise 2.2 एक एक क्वेश्चन सॉल्व कर दिया है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है? लाइक करना है। इतनी मेहनत से मैंने आपको इतनी देर बैठ के पढ़ाया, आपको क्या करना है? लाइक तो करना ही रहेगा, कमेंट भी करना है, साथ में शेयर भी कर देना है, ठीक है। आप जा सकते हैं, जाना ही है हमारे यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट, ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको क्या प्रोवाइड कराते हैं, free of cost quality education, ठीक है। ई बुक्स एंड E-Notes की लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp, आप इन पे भी विजिट कर सकते हैं एंड फॉलो कर सकते हैं हमें, ठीक है। तो ऐसे ही आगे मुझसे पढ़ने के लिए एंड अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे, आपको करना क्या है, Magnet Brains को कर देना है subscribe and like share comment करना मत भूलना, ठीक है। Thank you so much.